हेलो दोस्तो मैं हूँ अमित, स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके सुड़ूप चनल नौलेज नोर में दोस्तो इस साल पास हुए रेल बजट में ट्रेनों के प्राइवटाइजेशन के ऊपर खास ध्यान दिया गया है जिसके अंतरगत 150 ट्रेनों को प्राइवेट पार्टनर्शिप के तहट अलग-अलग रूटों पर चलाये जाएगा दोस्तो अभी फिलहाल देश की दो प्राइवेट ट्रेन तेजस एक्सप्रेस आई-यार-CTC के दोरा संचालित की जा रही है जिसके बाद इंडियन डेलवेज देश की तीसरी प्राइवेट ट्रेन चलाने की घोस्टना की है तो चलिए जानते हैं देश की तीसरी प्राइवेट ट्रेन के बारे में दोस्तों IRCTC के दवारा देश की तीसरी प्राइवेट ट्रेन महाकाल एकस्प्रेस चलाने की पूरी तयारी रेलवे के दवारा शुरू कर दी गई है यह ट्रेन सब्ताह में तीन दिन इंदोर लखनव वारानसी और तीन दिन इंदोर इलाहबाद वारानसी के बीच चलेगी दोस्तो इस तीसरी प्राइवेट ट्रेन की सबसे खास बात यह है कि इसमें तेजस का कोच न लगाकर हम सफर एक्सप्रेस के कोच लगाए जाएंगे जिसके कारण इसमें एसी कोच के साथ साथ स्लीपर कोच भी देखने को मिलेंगे यानि कि कम पैसे वाले लोग भी इस प्राइवेट ट्रेन में सफर कर सकेंगे दोस्तो रेल मंत्री स्री प्यूश गोयल ने बताया कि इंदोर उज्जैन और वारानसी में दो जोयतिर लिंगों को जोड़ने के लिए इस ट्रेन की सुरुवात की जा रही है दोस्तो यह ट्रेन देश की पहली ऐसी प्राइवेट ट्रेन होगी जो की रात में भी चलेगी और इसमें यात्री सो कर यात्रा कर सकेंगे अभी फिलहाल जो भी तेजस चल रहे हैं उसमें वह दीन में ही चलती हैं और इसमें लोग बैठ कर ही यात्रा करते हैं लेकिन इस train में सोने की भी सुविधा रहेगी दोस्तो इस train का पूरा संचालन IRCTC के द्वारा किया जाएगा जिस से सीवरात्त्री तक चलाने की उमीद है यह train सब्ताह में कितने दिन किस रूट पर चलेगी यह IRCTC ही डिसाइड करेगा लेकिन railway से ऐसा समय मांगा गया है जिस में यह ट्रेन दोनों तरब से दो पहर दो बजे अपने सोर्स से निकले और सुबा आठ बजे तक अपने डेस्टिनेशन पर पहुँच जाए दोस्तो इस तरह से आज के वीडियो में आपने देश की तीसरी प्राइवेट ट्रेन महाकाल एक्सप्रेस के बारे में जाना बाकी इस ट्रेन को लेकर आपकी क्या राय है और यह ट्रेन कितना सकसेज होगी कॉमेंट करके जरूर बताएगा वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजेगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजेए आज के इस वीडियो असे इतना ही मिलते हैं एक नए वीडियो में थेंक्यू फर वाचिंग फ्रेंड्स